छोटे बच्चों से लेकर बड़ों के बीच इन दिनों YouTube पे दो भाइयों का नाम बड़ा मशहूर हो रहा है, जो अपने आर्ट और फनी ब्लॉग से सबके चहीते बन गए हैं। दोनों के वीडियोस इस कदर पसंद किए जाते हैं कि अपलोड होते ही देखने वाले और लाइक करने वालों की संख्या पल भर में ही लाखों तक पहुंच जाती है, जिन्होंने नंबर वन यूट्यूबर का खिताब भी अपने नाम किया है। आज हम बात कर रहे हैं Sourav Joshi और piyush joshi की। Sourav joshi vlogs में सबसे अहम किरदार पीयूष का ही है। Sourav joshi उत्तराखंड भारत के एक फेमस यूट्यूबर, कलाकार, सोशल मीडिया स्टार, पेंटर और व्लॉगर है। वह यूनिक और पोर्ट्रेट आर्ट से सुर्खियों में आए हैं, जिसे वह अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड करता है। Sourav joshi ने sourav joshi arts और Sourav joshi vlogs हेड के नाम से यूट्यूब पर दो अकाउंट बनाए हैं। उन्होंने piyush joshi अपने छोटे भाई के साथ कई फनी ब्लॉग्स बनाए हुए हैं। Sourav joshi रोजाना अपने चैनल sourav joshi vlogs पर वीडियोस अपलोड करते हैं। इसके अलावा Sourav joshi अपनी कला के लिए वर्कशॉप का भी आयोजन किया करते हैं, जहां उन्होंने बच्चों को एक विशेष कला डिजाइन बनाना सिखाया है। कोरोना वायरस लॉकडाउन के दौरान उन्होंने अपने कला कौशल का उपयोग करने का निर्णय लिया। उन्होंने फेमस हस्तियों के कई पोर्ट्रेट भी बनाए हैं। इंस्टाग्राम, फेसबुक और यूट्यूब जैसे विभिन्न सोशल मीडिया अकाउंट पर उनकी बड़ी लोकप्रियता है। अकेले इंस्टाग्राम पर 383.27 के प्लस से अधिक फॉलोअर्स के साथ वह यूट्यूब इंडिया के सबसे अमीर वायरल व्लॉगर्स में से एक है। बेहद सहज और सरल नजर आ रहे सौरभ के भीतर कहीं भी इस बात का गुमान नजर नहीं आया कि उनकी हर महीने की कमाई 20 से 22 लाख रुपए है। Sourav joshi ड्राइंग करना बचपन से ही पसंद करते थे, जिसकी वजह से उन्होंने ट्वेल्थ पास करने के बाद ड्राइंग में ही कुछ बड़ा करने की सोची और वह खुद से ही प्रैक्टिस करने लगे। लेकिन ड्राइंग में लगातार मेहनत करने के बावजूद भी इन्हें कोई सफलता नहीं मिली और इसके बाद उन्होंने यूट्यूब पर अपना हुनर दिखाना चाहा। इसके बाद सौरभ ने अपने ड्राइंग आर्ट का चैनल शुरू किया, जिसका नाम sourav joshi arts है। शुरुआत में तो Sourav joshi को कुछ अच्छी प्रतिक्रिया नहीं मिली, लेकिन 150 से 200 वीडियोस अपलोड करने के बाद इनके वीडियोस पर अच्छे खासे व्यूज आने लगे और फेमस होने लगे, जिससे ये अच्छी खासी कमाई करने लगे और अपने परिवार को भी फाइनेंशियल सपोर्ट करने लगे। जब कोरोना वायरस इंडिया में फैला और लॉकडाउन लगा तो लोग कहीं बाहर नहीं निकल सकते थे। तब सौरभ के दिमाग में डेली लाइफस्टाइल व्लॉग्स बनाने का आइडिया आया और इन्होंने चैलेंज लिया कि वो अपनी चैनल पर 365 दिन में 365 वीडियोस अपलोड करेंगे। उन्होंने जब शुरू किया तो उन्हें भी नहीं पता था कि उनका चैनल इतनी ऊंचाइयां छू लेगा। आज Sourav joshi vlogs के 5.84 मिलियन यानी कि 58 लाख सब्सक्राइबर है और उनके सभी वीडियोस पे 30 से 35 लाख व्यूज आते हैं। और Sourav joshi arts के 1.7 मिलियन यानी कि 17 लाख सब्सक्राइबर है। और आज भी सौरभ रोज एक डेली व्लॉग्स डालते हैं और दुनिया भर में खूब शुमार है।
Dainik Rajeev Times के पेज को सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। धन्यवाद।